Shahrukh Khan जहां पठान और जवान के साथ इस साल के ब्लॉकबस्टर किंग बने, तो वही दीपिका पादुकोण ने भी इस साल क्वीन का खिताब अपने नाम किया। शाहरुख के साथ मिलकर उन्होंने दो ब्लॉकबस्टर फिल्में दी। किंग खान के बाद अब उनकी जोड़ी जल्द ही स्क्रीन पर बॉलीवुड के ग्रीक गॉड ऋतिक रोशन संग नजर आने वाली है। ये दोनों सिद्धार्थ आनंद के निर्देशन में बनी फिल्म Fighter में पहली बार साथ काम कर रही है। ये फिल्म 2024 में जनवरी के महीने में सिनेमाघरों में दस्तक देगी। बता दें कि Fighter थिएटर में आए उससे पहले ही ये रिवील हो चुका है कि दीपिका और ऋतिक स्टारर यहाँ फिल्म किस OTT platform पर आएगी। Fighter के बज को बनाए रखने के लिए मेकर्स ऋतिक और दीपिका स्टारर फिल्म से एक के बाद एक नया अपडेट शेयर कर रही है। हाल ही में ऋतिक ने अपने एक्स अकाउंट पर फिल्म का नया पोस्टर शेयर किया था, जिसमें दीपिका पादुकोण, अनिल कपूर और ऋतिक नजर आ रही है। इस पोस्टर में रिलीज के साथ ही OTT platform Netflix भी मेंशन किया गया था। इस पोस्टर के साथ ही मेकर्स ने ये भी क्लियर कर दिया कि थिएटर के बाद जब भी ये फिल्म OTT platform पर प्रसारित की जाएगी तो ये डिजिटल प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर ही होगी। बता दें कि सिद्धार्थ आनंद के निर्देशन में बनी Fighter को देखने के लिए फैंस को आज से एक महीने का इंतजार करना होगा। इस फिल्म के लिए सिद्धार्थ आनंद और टी सीरीज ने वही डेट चुनी है जिस तारीख पर शाहरुख खान की पठान सिनेमाघरों में आई थी। Fighter 2024 के पहले महीने जनवरी में गणतंत्र दिवस के एक दिन पहले 25 जनवरी को फैंस के हवाले हो जाएगी। इस फिल्म के गाने और टीजर को देखने के बाद अब फैंस फिल्म के ट्रेलर रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रही है। ऐसी मूवी न्यूज अपडेट रहने के लिए Movie Masala को भी सब्सक्राइब करें।